तो आज की हमारी इस online class में हम आपके साथ discuss करते हैं, discuss करने जाने हैं, selection मदर की range की calling, और range important है, क्योंकि range पे ही हम सारा काम करते हैं, range पे ही हम selection करते हैं, range पे ही हम copy paste, type, exciting, जो भी है, वो हम range पे ही करते हैं, तो range थोड़ा सा important है. ठीक है जब, तो चलिए range के बारे में और ज़्धा details से जानते हैं, सबसे पहले हम किसी particular range को call करेंगे तो करेंगे कैसे, कोई भी particular range को हम कैसे call करेंगे, यह सबसे पहला topic आता है. हम इंसार्ट पे गाया, मोडूल्स को इंसार्ट की, subject, एक subject लेते हैं, और यहाँ पे हम देते हैं, range के लिए हम लिख सकते है range, यहाँ पे a1.select, range a1.select, यहाँ लिख सकते है sales 1,1.select, right? तो sales 1,1 क्या हुआ? पहली रोग और पहली कॉल्न. तो sales 1,1.select मतलब यह column 1 and column 2 और तीसरा हमारा है active sales यह हमारा sales का calling method है कि किसी range पर आपके कुछ करना है तो खाया तो range A1 या sales या active sales कहला है लेकिन माल लिजिए कि अगर मैंने लिख दिया कि range A1.select तो हमने लिखा range A1.select तो यह क्या करेगा कि जो हमारी active cheat होगा उसी के range A1 को select कर देगा लेकिन मुझे अगर किसी पर्टिकुलर range के किसी पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर range को अगर select करवाना है तो क्या करना होगा आप लोगा recording स्टार्ट कर दीजे मैं recording के permission दे दिया हूँ तो यहां पर अगर माल यह seat 2 के range यह उनको select करना है तो आपको लिखना पड़ेगा यहां पर उपर में इस शीट्स और यहां भी इंवर्टेट कॉमा में शीट्टू डॉर्ट सेलेक्ट यह आपको लिखना पड़ेगा तो जाके पट सीट्टू की एवन को सेलेक्ट करेगा लेकिन मुझे अगर माल लीजी कि मेरे पास फाइल अलग-अलग है जैसे मेरे पास एक बुक टू भी है माल लीजी है मैं चाहता हूँ कि बुक टू के सीट 3 के एवन को सेलेक्ट करें तो आपको इससे पहले जो है लिखना पड़ेगा वर्ट बुक्स डॉट बुक टू डॉट एक्सलेस एम डॉट सेलेक्ट तो अगर आपको पता है कि सिर्फ अमरे एक्टिव फाइल से लिए जो सीट एक्टिव है उसी पर काम करना है तो इसी रखना आपको पता है कि एक्टिव फाइल के सीट 2 के चाहिए तो फिर वर्क बुक देनी की जरूरत नहीं है तो अगर आपको कंपी पात चाहिए तो इस तरह से आपको लिखना रहे है कि लिए रहे है कि लिए रहे है कि अब मुझे एक पर्टिकुलर रेंज को सेलेक्ट करना है तो उसके लिए क्या को ए में मुझे एक पर्टिकुलर परीज़ को फिरेंज के लिए रहे सेलेक्ट को लिए एक लिए जरूर रहे है कि लिए के है काुईक्या सिए जरूर तो इस शई है अवे अवार अवार होगा आवगा है हाल जटान भाइन गुने लेट नचर्च मुझे आगर इस एरिय को सेलेक्ट करना है मुझे A1 से लेके G14 को सेलेक्ट करना है तो A1 से लेके G14 को सेलेक्ट करने का कोड होगा जैसे normal maxim में करते हैं लोग न कि A1 से g14 dot select तो एh a1 से g14 को select कर लेगा या फिर दूसरा तरीका जो bv का तरीका होता है वो होता है range a range a1 comma g14 dot select तो यह आपका starting position हो गया और यह आपका ending position हो गया तो एकसल में जाएगा और यहाँ पर click करेगा और नीचे यहाँ पर click करेगा और seat को select कर लेगा ठीक है और सर जब range नहीं पता हो तब वो बताता हूँ आपको अब दूसरा है कि अगर हम लोग क्या रहे हो स्लेक्ट करते हैं ना कुछ selected cell को select करते हैं पूरा एरिया नहीं select करते हैं तो उसकी selection का code हम इस तरह से चर्नेट करते हैं कि range जैसे मुझे कि A1 को select करना है, C1 को select करना है, E1 को select करना है, जिस range को select करना है, और range आप यहाँ पर लिख दे, और फिर उसको dot select, ठीक है, अधर से मैंने सबाल पुछा कि अगर मुझे पताना है, तो हम dynamic selection की बात कर रहे हैं, कि जो हमें कुछ पता ना हो, तो dynamic selection कैसे करने होगा, हम इसको select किया और control है, मैं अंदर जी आप में join किया है क्या, यह admin से कौन join है, विश्वजी तूसर, तो अगर मुझे control है करना है, तो हम क्या करते हैं, कहीं भी करसर रखते हैं, और यहां पर हम control A करते हैं, तो पूरा area हमारा select हो जाता है, तो यहां पर हम लिखेंगे, range a1.currentregion currentregion dot select, अब currentregion क्यों किया है, currentregion करने के ज़रूते हैं, कि जो हम control A करते हैं, वो आपको find and select में, go to special में, आपका currentregion होता है, जिसको select करके, ओके करिया, तो select हो, समज़ गया है? लेकिन होता है कभी कभी इसमें कि यहां पर और यहां पर अगर आपने लिख दिया हुआ है, फिर आप select करेंगे control A, तो यह भी select होता है, उस case में हम क्या करेंगे, इसको select करेंगे, यहां, और control shift के साथ हम right arrow press किये, और down arrow press किये, यह selection लेता है, तो उससे पहले एक चीज को जानिए, कि जो आपका cursor है, जो भी cursor है आपका, उस cursor को मुझे directly नीचे लेके जाना है, यहां, मैं चाहता हूँ इसको सबसे नीचे यहां आजाए, तो उसके लिए क्या करते हैं, उसके लिए लिखते हैं range कि a1.and xlsdown.select, अगर मान लिखते हैं कि मुझे यहां से यहां लेके जाना है, यह down के जगह पे एक सा right, left, up, चाहँ तरब से हो जाता है, तो उसकी कोई column नहीं है, लेकिन कभी-कभी इसमें इक problem होती है, problem क्या होती है, कि बीच में अगर मालम है, delete कर दिया, तो फिर a उपर से नीचे यहीं पर आके रुख जाएगा, महत जहां पर break होगा, तो ऐसी अगर problem है, तो काफी दिक्कत हो सकती है, तो उस case में हम क्या करते हैं, यहां लिखते हैं कि range a, a1 नहीं, a65, dot and excellence up, dot select, इससे क्या होगा, कि ओ, a65,000, row पे जाएगा, और वहां से control के साथ, अब arrow प्रेज करेगा, तो आप देखेंगे, कि सबसे last में ही रुख जाएगा, तो यहां पे हम आपको उताएगे इस तरीक से करते हैं, तो यहां पे question उड़ता हैं कि कोड में a65,000 ही क्यों लिए, यहां पे आप 10,000,000,000 अपने कॉर्डिन से ले सकते हैं, लेकि मैं 65,000 इसलिए लेता हूँ, क्योंकि मेरी एक कोड, एक्सल की एक्सलेस फाइल जो टुठा अंतरी के होती है, उस पे work कर जाए, समझें? तो यह हम cursor का move करना चाहते हैं, लेकि मैं चाहता हूँ कि cursor selection लेके move करें, मतलब कि यहां से control shift इस तरह से, और फिर इससे नीचे लेके आए, तो इसके लिए मैंने क्या किया, कि एक कोड यहां generate किया, कि range, हमने आपको उपा रहे मतलब बताए कि starting position और ending position, तो मेरा starting position A1 है, और ending position क्या है, हमने बोला, range A1 से, and excel to right.select, ठीक है सर, तो A क्या हुआ? क्या है. और फिर यहां पर लिखेंगे कि Selection, Selection.EndExcelDown.Select मतलब क्या हुआ कि यह दो लाइन चलेगा, उपर वाली लाइन जो है आपका, यह उपर वाली लाइन जो है, यहां से Ctrl-Shift यहां पर जाएगा, और फिर नीचे वाली लाइन जो है, वो इसी Selection को नीचे के तरफ लेके आएगा. ठीक है? अगर अगर आपका आप सेल मालेजिए कि यहां भी स्रीज ब्रेक है, और यहां भी स्रीज ब्रेक है, तो आप स्लेक्ट करोगे तो आपका यह देटा स्लेक्ट होगा, और पूरा ने. तो यहां पर सेलेक्शन हुआ थे क्या हुआ कि यहां से लेके यहां गया और यहां यहां यह तो इस selection को और अधंग से चलाने के लिए मैं क्या किया यहां पर मैं लिखूँगा कि range एक डिरेवल लूँगा कि c equal to range xfd1 dot and excel to left dot column और r equal to किया मैं कि रेंज a65000 dot and excel to up dot row अब यह क्या होता ही है और फसे वरे स्वाजिए कि r और c क्या है तो r और c विरेवल्स है जैसे कि आप लोग अपने इसमें mathematics पढ़ते थे उसमें आप लोग x, y, z, a, b, c, d लेते थे थे ना ऐसे मैंने यहां भी x, y, z लिलिया temporary hold करने का अब यह xfd1 और यह क्या है a line क्या करता है कि यह हमारे data में जाता है और सबसे last बारे column जो है xfd1 यहां से control के साथ left arrow की press करता है और सबसे last बारे column में चलाता है अब इसमें फायदा क्या हुआ कि इससे नीचे जो इसके बाद जो ब्लैंक रोग अगरा है इससे पर इसको नहीं कर रहा है कि ओर नीचे पैंससफ जार से ऊपर की ओर जाता है और इसका row number दी जाता है जो कि 14 है साथ column and 14 row data यहां आएगा तो आपका data का last sales जो है पता चिल जाता है अब इसको select करने के लिए हम क्या करेंगे यहां लिखेंगे कि range स्टार्टिंग पोजीशन हमें पता है कि हमारा एवन है और एंडिंग पोजीशन के लिए कर दिया sales आर कॉमा सी डॉट स्रेंट यह आपका selection में थार्ड है डाइनमिक रीन सेलेक्शन का सब्सक्राइब एक बार उपर से नीचे कोड को देखिये और बताईए कि कि कोड सा कंसेप्ट आपको समझ में नहीं आया अखवालम जी आपने तो सीख रखाया आपको ता पताई है सारा मनीश जी मनीश अंकर जी एंड श्मिता जी आप देखिये सारा जी आपको तो सारा पताई है आपको पताई है आपको अपको तो सारा श्मिता जी आपको बार एंड अधारें हमारा अधार्वार एवन से स्टार्ट ओक्या नहीं कहीं और पड़ा है तो करके स्टार्टिंग अपने जाहिए लिए अपने रिए यह है अभी एक सीट के लिए तो थीक है मैं आप कह रहा है कि डेटा का स्टार्टिंग पूजिशन तब पता हो नहीं रहें कि डेटा कहा से स्टार्ट हो रहा है जा सब्सक्राइब दस लाख रोग पर गांके जा कि अधिन पर देगा रहें तो वहां से दूना जा सकता है कि स्टार्टिंग पूजिशन आपको बताना ही और अ कि नहीं वह मैं समझ गई वह एक्चिन आगे आप आपकी दो प्रॉब्लम में उसो आगे भी देख लेंगे तो समस्क्राइब कि मैं पूछ रहा था आप लोगों से कि अब पहले चीज़ को जानिए कि सारा कंसेप्ट आपने सीखा कि इसलिए कि मैंने आपको सीट के बारे मताया तो शीट से आपने क्या किया कि आप जब भी सीट बनाएंगे जिसे शीट के उपड़ा शीट क्रियेशन से लेकर सारे चीज़े कर सकते हो ऐसा ही रेंज में सबसे पहले प्रॉलम क्या होती ही कि आप एकसर को कुछ भी करने जाब तो आपको पीवट लगाना है तो आपको पीवट किस डेटा पर लगाना है इसका एरिया होना चाहिए माल लिजे आपको पीवट लगाना है तो यह फिल्टर लगाना है शॉर्टिंग करना है डेटा स्लेक्शन करना है को पीपेस करना है चार्ट करना है तो उस पर सबसे जड़ा इपोर्टिन क्या है देटा अची है तबसे देटा स्लेक्शन जोड़ी है न जयु कि जब तब टीटा को एक एक गड़ेगा नहीं किससे ओ यह पिश्याया करें है और स्लेक्शन में डेटा आपका कितना रहा आना है क्या है ता नहीं है इन ही बोड़ाएक पता हो चाहिए ठीक है तो इलियन जो है selection method आपको हर जगा काम आएगा जहां भी रिम करेगी तो इसको आप अच्छी तरह से जो है देखेजिए इसको आप जहां में रखके जरूर कीजिएगा नहीं तो फिक दिकत हुजाएगी आपको रेंज कर लिए अब चलिए रेंज की हम selection कर लिए अब हम रेंज की formatting के बारे में भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं ठीक है जाद रेंज की formatting कि किसी particular data data को आप कैसे format करो select जिसे मानने जो selection method लगा के आपने select कर लिए जैसे कि मैंने control A ही ले लिया यहां पे लिखा रेंज अब select अब मुझे इसके ऊपर current region के ऊपर select के ऊपर जो भी है मुझे माल लिजिए कि कुछ और चीज़े अप्लाई के लिसे इसे मुझे फॉंट अप्लाई गया साइज करना है और साइज यहां जो भी साइज देना चाहते हैं बिताओ इंको में बड़े करना है तो मैं नेम के जगह पे लिखोंगा bold और equal to true करना अब यहां पर एक चीज़ देखे कि मुझे font पे font अप्लाई करना है साइज चिंद करना है बोल करना है अंडरलाइन करना है और साइज में color भी करना है तो यह सब करना ही के लिए मुझे हर बाग जो आप देख रहे हैं मुझे हर बाग range a1.crane region.font देना ही करना है तो कभे करिए आप रिकॉर्ड करते हैं तो bit command देखते होना है चलिए हम bit command को आपको सिधाते हैं कि with command क्या करता है यहां दिया कि with range dot name equal to carrier dot size equal to dot color equal to vv rare green blue dot italic equal to true dot underline equal to true dot stick true equal to true और फिर लास्ट में bit command से क्या फैदा हुआ क्लाव मनिशंगर जी शरी शर्ट हो गया रेंज आइज वारा फॉन तक का जो मारा अनुरा भाला लगना पटराएव वह मैं लगना पटराएव तो bit command क्या होता है कि एक ऑप्जेक्ट या एक ऑप्जेक्ट के sum object के ऊपर आपको कही सारे members को apply करना मतलब कि एक object and some object के अंदर कई सारे correction के खाम करने है तो बार बार उस object को देना जोड़ी नहीं है with command आप लगाए उस object को दे दे उसके बार dot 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 करके अपना actions लिखते चले जाए और in the last आप जो है and with यहाँ पर आपने पहले चीज़ सिखा bit command जो कि आगे इसका use होने वाला है दूसरा आपने सिखा कि किसी भी area के उपर हम font कैसे apply करते हैं हम font कि size कैसे change करते हैं हम color font color कैसे change करते हैं हम font को italic underline institute कैसे करते हैं तो font कि जो formatting होती है और आपने यहाँ पर सिख लिया अब बात करते हैं कि अगर मुझे इसकी background color change करना हो और color का concept क्या है ओ चलिए हम बात करते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर color apply करना है तो dot interior dot color और equal to आप लिख सकते हैं vv rain vv green vv blue vv white vvishan vv magenta जो आपका color है वो color आप इसमें दे सकते हैं लेकिन आपको color चाहिए यहाँ जो हम लोग color apply करते हैं उस तरह का color चाहिए कई सारे color चाहिए तो उस case में हम इस color के लिए इस्तमाल क्या करेंगे उसको आप लोग देख लिजिए तो color के लिए इस्तमाल हम लोग करेंगे dot color rgv rate green blue अब यह rate green blue का जो हमने number दिया यह हमें particular color का number कहां से मिलेगा तो उसके लिए आप Excel की मदद ले सकते हैं जैसे कि कोई भी code apply करते हैं इसके more field पे आप चले जाएंगे तो इसके custom पाएंगे तो यहाँ पे आप इसके rgv numbers मिल जाएंगे ठीक है clear जब या फिर एक और तरीका है इसमें interior dot color index equal to यहाँ पे आप 1 से लेके 56 या 55 तक के नंबर लेंगे तो एक color index उसमें fix है कि 1 पे एक लड़ाएंगा 2 पे लड़ाएंगा 3 पे लड़ाएंगा अब वो color index कहां से मिलेगा तो 2007 के Excel help में तो असानी से मिल जाता था आपर 2013 में help में नहीं मिल ला है तो आपरो अप्लाई करेंगे एक बार देख लिजिए या फिर color code बना लेजिए या चलिए मैं color code बना ही देता हूँ मैं एक मैं को मनाता हूँ जो color code देगा सब भर प्रैस सब प्राइ抜रा कर देखा सुर्ण ला ही यापर आप कर देखा अपरो खुर्ड़ जापकर देखा वा छीमा कर देखा सा क्षज। поч index fewer प्राइब टूर आगी कर दोटें आगान एडवाफ़ा नम धिदान कर दो प्मख़ा इड़ ऑनी लॉक बंदान, इन प्राइब में प्राइब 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 में जो जब आग़ांग जलागा इड़ाओं से लॉकि घए ड़ा भाने फाम बॉकिते हैं नहीं एलागाओ यहां कर रहा हूँ sales पर यह नहीं आता है authorization नहीं आता है यहां आता है आता है आता है आता है तो नहीं RI गलत हो गया, गलत हो गया, दुवारा सप्लाई नहीं, यह आई नहीं होगा, आर होगा, और यहां आर इक्वल टू आर प्लस वन होगा, और यहां भी आर होगा, ठीक है? यह आपके color index number है, यह आप 1 लिखेंगे तो black आएगा, 2s आएगा, 3s आएगा, 4 में green आएगा, 5 में blue आएगा, dark blue आएगा, यह आपके color index number है, तो आप इसके जो color ज्यादा use करते हैं, आप उसको याद कर लें, कि आपका color index में कौन color है, जो mostly हम लोग 3-4 पांच कर लें, यूज करते हैं, तो आपको RGB जाने की जरुवत नहीं, क्या वोलने हैं, आज की जगर मैं 10 करता हूँ, 56 के बाद color नहीं है, यहाँ दखेगा, 56 तक ही color है, उसके आगे color नहीं, इसके color निकालते हैं कुछ? क्या? आज की values होती है, ने वो नहीं है, उससे लग color निकालते हैं, एक color index number है, बाद की color का एक index किया गया सिस्टम में, उसी का numbling सिस्टम है, जाब के सामने है, ठीक है? चलिए, हम font apply करना सिद्धिया, और हम color करना सिद्धिया, क्या बसता है? border, कि अब border कैसे apply करोगे? उसके लिखेंगे range, जो भी area आपका है, A1 से लेके, C15 ने जो भी area आपका है, dot borders, और dot line style, equal to, x of continuous, या 1 कर दे, दून एक ही है, all border जो होता है, उसके लिए, लेकिन, जब भी आप record करते हैं, तो recording macro में आपने आपने बोडर अप्लाई किया, तो आप देखते हैं कि अजीब तो रखा बोडर को रहाता है, देखे, पहले तो border को clear किया इसने, प्रेस मजिए, तो क्या होता है कि यह जब भी बोडर में अप्लाई करते हैं, आप मिडल, डाउन, लेफ्ट, सेंटर, आयन, प्रिजिंटर, वर्टिकल, यह सब चीज़ यह होती है, तो यही आपका होता है कि अगर बोडर आपको continuous चाहिए, तो आप यही पे मेरा जब और इसको अप्लाई करें, आपको टॉप में बोडर चाहिए, मिडल में चाहिए, लाइन चाहिए, बगर बगर, तो फिर आपको इस मेठोड के इस्तमाल करना होगा, देखिए, कि बोडर, एक्सल, एक्ड, लेफ्ट, लेफ्ट से है, लाइन स्टाल क्या होना चाहिए, कंटिनियोस होना चाहिए, कलर इंडेक्स जीदो होना चाहिए, कोई कलर, डिफॉल्ट कलर मतलब, इसका थीन से यह भी जीदो होना चाहिए, और इसका जो बेट्थ मतलब कि इसकी जो मोटा ही है, एक्सल थीन होना चाहिए, मोटा चाहिए, तो एक्सल थीक होगा, और ऐसे ही यहाँ पर इसकी बोडर की कोडिंग की गई है, सिं, अज़र आलाइमेंट के आप करते हो, मैं रिकवाड़िक की बता रहत Salvenue विकोड पर इसकी तरफित तरह से बनते हैं, एक्सल लप और एक्सल राइट राइट लप सेंटर वर्टिकल अराइमें एक्सल टॉप एक्सल बॉट्म एक्सल सेंजर मिडल मिडल पर इंदेन डालना इसका लेबल क्या होगा सीटिंटू फीट होना चाहिए और मर्ज होना चाहिए अगर नमबर की फ्रामेटिंग जाजिक आप रोग कास्तम इस्केमाल करती हैं दॉट्सं ना किस्तं पोमॉट्स लिखते हैं अगर इसकी ब्रेकर तुर करना है तो आपको लिखना होगा रेल एवन डॉर नम्बर फॉर्मेट और यहां पर कोड इसे डेशमर लगाना है और परसंटेज लगाना तो 0.0% इसे डेट का देना है तो डी डी एनम वाई वाई ऐसे आपको अगर डॉलर साइन लगाना है कुछ भी करना जो भी कोर्स अब कस्टम में लिखते हैं वो फोर आप यहां दे हुए लिए सर तो इस भी का प्रजेक्ट आप लोग लिखें इस भी का प्रजेक्ट यह है कि फॉर्मेटिंग की कंसेप्ट को लेते हुए मुझे एक अटेन्मिल्स फॉर्मेट का वी वे कोड जन्नेट करके आप लोग दीजिए ठीक है क्या करेंगे कि आप वी वे कोड का इस्तमाल करके एक अटेन्मेटिंग अटेन्मिल्स का माइक वो त्यार करें जो की एक अटेन्मिल्स का फॉर्मेट बना देंगे ठीक है सर्व जो अटेप्ट आपको समझ में आएगा उसको रिकॉर्ड करके देख लिजिए अगा नहीं बना फिर भी आप मुझे मेल किजिए गा ताकि मैं देखोंगा कि हां कहां तक गया और कहां आपका लिक्कद होई ताकि आपको आगे अगे आपकाशने तीक हैं झाल